आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं वो देखेंगे साथियों बिना देरी के हम निबंध के तत्व, मतलब निबंध के कितने तत्व हैं। साथियों बिना देरी के देखते हैं निबंध के तत्व। तो निबंध के यहाँ पर कितने तत्व मैंने लिख लिया है। तो निबंध के चार वर्गों में बांटा गया। आपसे एक नंबर में भी पूछ सकता है निबंध को कितने वर्गों में बांटा गया, ऑप्शन दे दे दो चार, आपको लिखना उसमें चार। क्लियर। एक नंबर में आपसे पूछ सकता है कि निबंध को कितने तत्वों में बांटा गया है, तो कितने बार तत्वों में बांटा गया है, तो चार वर्गों में निबंध को बांटा गया है। आगे देखते कौन कौन से वो चार वर्ग हैं। पहला है वर्णनात्मक, मतलब जो निबंध है उसको आप लिख सकते हो, लिखना मतलब वर्ण करना। क्लियर है क्या कह रहा हूँ, जो निबंध है उसको क्या करना, वर्णनात्मक, मतलब वर्णनात्मक से आप समझ चुके लिखना। क्लियर है। तो जो निबंध उसको चार वर्गों में बांटा गया है। पहला है वर्णनात्मक, मतलब लिख सकते निबंध को। दूसरा है भावनात्मक, मतलब भावनात्मक से समझ चुके हैं, भावनात्मक मतलब भावों से आप लिख सकते हो। भाव से कैसे, आपके मन में क्या है वो आप उस निबंध में लिखोगे और दूसरे के हाथ पहुंचाओगे। कि भी समझ चुके हैं क्या है भावनात्मक। क्लियर है। पहला क्या है वर्णनात्मक, मतलब आप लिखोगे, और भावनात्मक मतलब आपके जो भाव है अंदर के विचार है वो आप उस निबंध में प्रकट करके उसे लिखोगे। जैसे आपको यहाँ पर दे देगा कि पर्यावरण का निबंध लिखे, तो आपके जो भाव है अंदर को वही तो आप लिखोगे। क्लियर है, वही भावनात्मक निबंध हो गया। दो बता दिए। ती, तीसरा है विचारनात्मक। अब मैंने अभी आपको जस्ट बताया हुआ था कि भावनात्मक के साथ साथ क्या विचार भी होना चाहिए हमारे। अभी जस्ट बात की गई थी कि पहले हम लिख लेते वर्णनात्मक, उसमें क्या रहता है अपने भाव और विचारों को हम लिखते हैं, वही तो आपका निबंध कहलाता है। तो पहला है वर्णनात्मक, दूसरा है भावनात्मक, तीसरा है विचार लिखते हैं तो विचारनात्मक, तीन हो गए। चौथा है विवरणात्मक निबंध। ये आपका याद कर लेना है कि विवरणात्मक निबंध। तो चार यहाँ पर मैंने बता दिए है कि निबंध के तत्व। तो निबंध को कितने वर्गों में बांटा गया है, निबंध को चार वर्गों में बांटा गया है। पहला है वर्णनात्मक निबंध, दूसरा है भावनात्मक निबंध, तीसरा है विचारनात्मक निबंध और चौथा है आपका विवरणात्मक निबंध। क्लियर है। तो अच्छे से यहाँ पर जो मैंने आपको निबंध के यहाँ पर प्रकार बताए, सॉरी निबंध के तत्व और प्रकार एक ही है, तो अच्छे से यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन ऑन करते चलिएगा। मिलते साथियों इसका अगले वीडियो में, जब तक के लिए आपको अच्छे से मेहनत करनी है और अच्छे से पढ़ते रहे रहना है। और इस चैनल का मेन उद्देश्य यही आपको पता हो तो इस चैनल पर आप आए हो तो यहाँ से सीख कर जरूर जाइए, स्क्रीनशॉट लेकर ना जाइए। अपने मन में जो बातें लेकर आए थे याद करने के हिसाब से तो याद करके जाइए, ना कि स्क्रीनशॉट लेकर जाए। साथियों यही मेन उद्देश्य है। तो अच्छे से पढ़ते रहिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।